होली पूजन के लिए सबसे पहले तो हमें अपना पीलिया ओढ़ना होता है। तो देखिए पीलिया ओढ़कर ही होली का पूजन किया जाता है हमारे यहाँ पर। पीलिया ओढ़कर और होली पूजा की थाली लेकर हम होली के पास चले जाते हैं। तो देखिए इस तरह की ढाल की माला ली जाती है, ढाल बिडकले की माला। सबसे पहले तो आप होली पर ढाल बिडकले की माला चढ़ा दें और उसके बाद हम पूजन शुरू करते हैं। ढाल बिटकले की माला के साथ साथ हम नारियल भी बनाते हैं। तो देखिए नारियल बजने वाला होता है और ये कैसे बनाया जाता है इसका वीडियो चैनल पर आ चुका है, आप देख सकते हैं। उसके बाद देखिए सबसे पहले हम जहां पर भी आप होली पूज रहे हैं, चाहे आपने घर पर होली की स्थापना की है तो वहां पर भी पूजन ऐसे ही करना है, या आपके आसपास कहीं बड़ी होली बनाई जाती है और आप वहां पर पूजन करके आते हैं तो भी आपको पूजन इसी तरह से करना होता है। तो देखिए पहले हम आटे से स्वास्तिक बना लेंगे, उसके बाद जो नारियल हमने लिया है वो नारियल हम इस स्वास्तिक पर रख देंगे। तो हमें ये नारियल और जो हमने बिड़कले की माला ली है इसका पूजन करना होता है होली के पास रख के। आप होली पर ये बिड़कले की माला टाँक दे थोड़ा सा या उसके पास रख ले। उसके बाद देखिए सबसे पहले तो हम हल्दी से तिलक लगाते हैं। हमारे यहाँ पर सुबह जब औरतें होली पूजती हैं तो हल्दी का ही तिलक लगाते हैं। उसके बाद देखिए हम आटा समर्पित करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हम आटा ले लेंगे और हम आटा चढ़ा देंगे। तो गेहूं का आटा मैं यहाँ पर लेके आई हूँ। उसके बाद देखिए हम गुड़ चढ़ा देंगे। तो भोग में आप गुड़ या पतासे कोई भी चीज़ चढ़ा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर गुड़ चढ़ा दिया है। भोग चढ़ाने के बाद देखिए हमारे यहाँ पर जौ की बालियां चढ़ाई जाती हैं। जौ या गेहूं की बाली भी आप ले सकते हैं। किसी किसी के यहाँ पर गेहूं की बाली ली जाती है, किसी के यहाँ पर जौ की बाली ली जाती है। तो कम से कम पांच बाली हमें जरूर चढ़ानी होती है। आप पांच भी ले सकते हैं, सात भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पांच बाली चढ़ा दी हैं। और देखिए उसके बाद हम दक्षिणा चढ़ा देंगे। तो दक्षिणा में हम सिक्के चढ़ाते हैं। तो यहाँ पर आप कुछ दक्षिणा जरूर चढ़ा दें। और देखिए होली का जब पूजन किया जाता है तो इसमें कच्चे सूत का विशेष महत्व होता है। इसमें कलावा हम लोग नहीं इस्तेमाल करते हैं, इस तरह का कच्चा सूत आता है तो कच्चे सूत का इस्तेमाल किया जाता है इसमें फेरी लगाने के लिए भी। तो देखिए अगर होली बहुत बड़ी है तो फिर आप होली की किसी भी टहनी, कोई भी लकड़ी जो है जहां पर आप पूजन कर रहे हैं उस पर आप इसको लपेट दें। इस तरह से मतलब फेरी मानी जाती है पांच या सात बार। और आप चाहें तो आप कच्चे सूत से प्रॉपर पूरी होली की परिक्रमा भी कर सकते हैं। परिक्रमा करने का ही रिवाज होता है, लेकिन अगर होली बहुत ज्यादा बड़ी है तो आप टहनी पर भी इस तरह से लपेट सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं पांच बार परिक्रमा करूंगी, आप पांच या सात कितनी बार भी परिक्रमा कर सकते हैं। और देखिए जो ये कच्चा सूत है इसके धागे को तोड़ा नहीं जाता है। आप वहीं पर इसको या तो आप इतना धागा लेकर जाएं जितना कि वहीं पर आपकी परिक्रमा पूरी हो जाए, जिससे, क्योंकि इसको तोड़ा नहीं जाता है, इसको वहीं पर टांक दिया जाता है। अगर किसी किसी के यहाँ पर रिवाज होता है कि अगर तोड़ना आप इसे चाहते हैं तो किसी कंवारी कन्या के हाथ से इसको तुड़वा भी सकते हैं, लेकिन ज्यादातर लोग वहीं पर टांक के आ जाते हैं जितना भी सूत बच जाता है। तो इस तरह से वहीं पर टांक दिया जाता है। इसके बाद देखिए जल का लोटा जो हम लाए हैं उससे हम जल के छींटे लगाते हैं।
तो इस तरह से हम जल के छींटे लगा देंगे होली पर और उसके बाद हम एक जल की फेरी लगाते हैं। तो देखिए जल से इस तरह से धार बनाते हुए, जल सींचते हुए हम पूरी होली की फेरी लगाते हैं। तो जब आप बड़ी होली पूजने के लिए जाएंगे ना, अगर बाहर कहीं बड़ी होली बनी हुई है और आप वहां पर पूजा करने के लिए जाते हैं, तो हम तब भी इसी तरह से जल की फेरी लगाते हैं ताकि हमारी होली माता ठंडी रहे और सब कुशल मंगल रहे। फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पर सुबह ठंडी होली पूजी जाती है, यानी सुबह जब हम ये पूजन करते हैं तो हम दिया नहीं जलाते हैं। शाम के समय जब होली का दहन होता है तब दिया जलाया जाता है। अगर आपके यहाँ पर सुबह दिया जलाया जाता है तो आप दिया जला सकते हैं। ज्यादातर जगह सुबह ठंडी होली पूजी जाती है। देखिए थोड़ा सा जल हम लोटे में बचा लेते हैं ताकि जब हम घर पर आते हैं, अगर आपने घर पर ही पूजन किया है तो फिर आप इस जल के छींटे लगा दीजिए पूरे घर में, और अगर आप बाहर पूजन करके आ रहे हैं तो फिर घर में आते समय दोनों कोलों पर, यानी दरवाजा जो मेन होता है उसके दोनों साइड स्वास्तिक का चिन्ह बनाते हैं और उसके बाद जल के छींटे लगा देते हैं। इसी जल से हम दोनों कोले सिला देते हैं। फ्रेंड्स, इस तरह से हम बहुत ही सिंपल तरीके से होली का पूजन करते हैं। आप होली कैसे पूजते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।